नमस्कार किसान भाइयों किसान भाइयों आज की इस वीडियो के माध्यम से हम आपको adama कंपनी की blasil fungicide की विशेषताओं पर डिटेल में जानकारी देंगे। हम बात करेंगे इसके छिड़काव से होने वाले बेनिफिट के बारे में, क्या इसका हमें टेक्निकल है, इसके साथ साथ हम जानेंगे इसके मोड ऑफ एक्शन के बारे में, क्या हमें इसका डोज रखना चाहिए, कौन सी फसलों पर यह कौन सी फंगस को नियंत्रित करता है, क्या इसका डोज है, सारी विशेषताओं पर आपको एकदम डिटेल में जानकारी देंगे। तो वीडियो में आखिर तक जरूर बने रहें और सारी जानकारी हासिल करें। किसान भाइयों, यह जो blasil fungicide है यह एक कॉन्टैक्ट प्लस सिस्टमेटिक fungicide है, यानी कि यह दोनों तरीके से काम करता है। स्पर्शनाशी के साथ साथ यह अंतर प्रवाही तरीके से फसलों पर जाकर सीधे काम करता है और अपना जो भी इसका सिस्टम होता है उनके सिस्टम पर जाकर सीधे अटैक करता है। किसान भाइयों, यदि हम बात करते हैं इसके टेक्निकल के बारे में तो इसमें हमें दो टेक्निकल का कॉम्बिनेशन देखने को मिलता है। पहला Prochloraz जो कि 23.5% में है और दूसरा Tricyclazole जो कि 20% में हमें देखने को मिलता है। किसान भाइयों, यह दोनों टेक्निकल, टेक्निकल हमें ऐसी फॉर्म में देखने को मिलते हैं, यानी कि लिक्विड गाढ़े फॉर्म में देखने को मिलते हैं। किसान भाइयों, यदि हम बात करते हैं blasil fungicide के छिड़काव से होने वाले जो भी बेनिफिट हमारी फसलों को मिलते हैं, तो सबसे पहले इसका जो बेनिफिट है किसान भाइयों, सुपीरियर कंट्रोल ऑन ब्लास्ट, यानी कि यह जो ब्लास्ट फंगस को यह काफी अच्छी तरीके से नियंत्रित करता है। और बात करते हैं हम इसके दूसरे बेनिफिट के बारे में, तो यह जो दाना अच्छे से भरता है, यानी कि किसान भाइयों इसके छिड़काव से जब भी दाना बनता है हमारी फसलों का तो वो काफी अच्छा बनता है। किसान भाइयों, इसके तीसरे बेनिफिट के बारे में बात करें तो उच्च क्वालिटी का जो दाना होता है वह पैदा होता है। और <clears throat> जो इसका चौथा बेनिफिट है इमीडिएट कंट्रोल ऑन ब्लास्ट, यानी कि किसान भाइयों blasil fungicide के छिड़काव के तुरंत बाद से ही यह अपना काम ब्लास्ट पर शुरू कर देता है और इसको कंट्रोल करता है। किसान भाइयों, यदि हम इसके मोड ऑफ एक्शन के बारे में बात करते हैं तो यह एक कॉन्टैक्ट प्लस सिस्टमेटिक fungicide है, यानी कि स्पर्शनाशी के साथ साथ अंतर प्रवाही fungicide है। किसान भाइयों, इसमें हमें ट्रांसलेमिनार एक्शन भी देखने को मिलता है। ट्रांसलेमिनार यानी कि किसान भाइयों, यदि दवा का छिड़काव फसल का जो पत्ता होता है उसके एक भाग पर होता है तो उसका दवा का असर दूसरे भाग पर भी हमें देखने को मिलता है। इससे हमें काफी अच्छी और काफी इफेक्टिव रिजल्ट देखने को मिलते हैं। किसान भाइयों, जो आपको फोटो दिख रही है इसमें तीन फोटो आपको दिख रही है। जो पहली फोटो है यह अनट्रीटेड है, यानी कि इस पर अभी blasil fungicide का छिड़काव नहीं हुआ है। और बाकी दो फोटो आपको जो दिख रही है बाजू में राइट हैंड साइड पे, उन पर देखिए इसका छिड़काव के बाद जो इसके रिजल्ट है वो आपको इन फोटो में नजर आ रहे होंगे। किसान भाइयों, वही हम बात करते हैं blasil fungicide की डोज के बारे में, तो किसान भाइयों 400 एम एल प्रति एकड़ की दर से आपको blasil fungicide का छिड़काव करवाना चाहिए। यदि हम बात करते हैं यह कौन सी फसल पर आप इसका छिड़काव कर सकते हैं, तो किसान भाइयों कंपनी जो हमें रिकमेंड करती है वो धान की फसल पर हमें blasil fungicide का छिड़काव करने के लिए रिकमेंड करती है, क्योंकि पैडी पर हमें काफी अच्छे blasil fungicide के रिजल्ट देखने को मिलते हैं। और बात करते हैं कौन सी फंगस को यह नियंत्रित करता है, तो मुख्य रूप से जो उसका जो सबसे 100% रिजल्ट काम करने का जो तरीका है वो ब्लास्ट, ब्लास्ट पर अच्छे से काम करता है। वहीं हम बात करते हैं इसकी कीमत के बारे में, तो 400 एम एल की जो इसकी कीमत है 800 से 900 रुपए के बीच में हमें देखने को मिलती है। तो किसान भाइयों, आज की इस वीडियो में सिर्फ इतना ही। मिलते हैं अगली वीडियो में ऐसी किसी जानकारी के साथ। धन्यवाद।